हाय, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम Aditte है and welcome back to thecircleoflife_tarot। आज जो है बहुत छोटी रीडिंग करेंगे, Hindi में करेंगे, सिंगल पाइल करेंगे, यही जानने की कोशिश करेंगे कि जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनकी जो है आपके लिए करंट एनर्जीज क्या है और नेक्स्ट एक्शंस क्या है। All right, let's start with relationship में आप लोगों के क्या चल रहा है। Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine messages which are in the highest good for my viewers. आप लोगों के रिश्ते में राइट नाउ क्या चल रहा है पहले हम वो देखेंगे। चैरिट की एनर्जी है, किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, फोर ऑफ कप्स की energy and queen of pentacles. Very interesting. आप लोगों के relationship में क्या चल रहा है। चैरिट की एनर्जी है यहाँ पे, कैंसर एनर्जी काफ़ी स्ट्रांग है, Cancer, Scorpio, Pisces, water sign काफ़ी स्ट्रांग है। And then bottom of the deck जो है we have Taurus, Virgo, Capricorn. Very interesting energy. आप लोगों के सॉरी relationship में राइट नाउ क्या चल रहा है। ट्रैवल को लेके कुछ प्रॉब्लम्स हैं। uh, अगर आप uh, एक relationship में है जहाँ पे आप इकट्ठा नहीं रहते हैं तो आपके पार्टनर जो है ट्रैवल कर रहे हैं। मे बी ये ट्रैवल uh, करने के लिए जो है उनको या तो वर्क रिलेटेड ट्रैवल था या ट्रैवल करने गए हैं लेकिन ज़बरदस्ती का ट्रैवल है जहाँ पे वो ट्रैवल तो कर रहे हैं लेकिन वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। Again for some of you all, because queen of pentacles की एनर्जी है यहाँ पे, even if you all are married, your partner, आपके पार्टनर कहीं आपसे दूर हैं और राइट नाउ जो है आप उनको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। फॉर सम ऑफ यू ऑल जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, अगर आप एक थर्ड पार्टी सिचुएशन में है, बिकॉज वो लोगों की, बहुत सारे लोगों की हकीकत होती है, तो आपके पार्टनर जो है उनके पार्टनर के साथ कहीं घूमने गए हैं और आपको जो है वो बहुत सारा मिस कर रहे हैं। That is what is the current energy. तो ओवरऑल एनर्जी यही है कि ये इंसान इमोशनली आपके लिए बहुत फील करते हैं, प्यार आपके लिए है, बिकॉज किंग ऑफ कप्स की जब एनर्जी आती है तो एक ऐसे इंसान की एनर्जी है जो बहुत काम है, उनमें बहुत सुकून है, उनमें बहुत सब्र है, अपनी बातों को एक बहुत कम बोलते हैं और जब बोलते हैं तो एक बहुत मैच्योर वे से, मीठे ढंग से अपने बातों को जो है वो एक्सप्रेस करते हैं। तो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, आपके पार्टनर जो है वो काफ़ी सॉफ्ट जेंटलमैन टाइप के इंसान आ, हो सकते हैं जब वो आपके साथ बात करते हैं। फॉर सम ऑफ यू ऑल, या तो आप एक नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं या आपके पार्टनर नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं या आप लोगों ने नई गाड़ी खरीदी है। एक मूवमेंट, एक चेंज, एक ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी है जिसके कारण आप दोनों एक दूसरे को काफ़ी मिस कर रहे हैं। जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं राइट नाउ उनकी करंट एनर्जीज आपके लिए क्या हैं।
Seven of Cups, Nine of Cups, Page of Cups and the Ten of Swords. All right, ये इंसान and then Nine of Swords, ये इंसान के हरकत से आपको दुख पहुँचा है। For my viewers, for most of your, आपको ऐसे लगता होगा कि यार मेरे को ये रिश्ते में रहना ही नहीं है, और आपने शायद उनको बता भी दिया होगा। और आपके पार्टनर जो है अपनी हरकत से राइट नाउ काफ़ी हर्ट हैं, काफ़ी दुखी हैं। उनको जो है रात उनके ना जैसे चैन उड़ गया है because they have hurt you. आपको ऐसे लग रहा है कि आपके पीठ के पीछे किसी ने खंजर, अ, खब-, खबोया है, अ, डाला है, है ना। इनके आपके लिए करंट फीलिंग्स क्या हैं? अम, राइट नाउ इनके अटेंशन बहुत जगह पे फिक्स्ड, देयर एनर्जी स्कैटर्ड है ना। राइट नाउ टेम्पटेशन है इनकी ज़िंदगी में, स्कैटर्ड है बहुत जगह। फॉर सम ऑफ यॉल या तो ये शादी ब्याह में कहाँ गए हैं, कोई जॉब है तो कोई एग्जीबिशन में गए हैं, एक ऐसी जगह पे गए हैं जहाँ पे वो बहुत बिजी हैं, अ, जहाँ पे वो गए हैं अगर वो आपसे दूर है तो यस वहाँ पे वो इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो आपको मिस कर रहे हैं। जहाँ पे वो गए हैं उनको वहाँ पे इंजॉय हो रहा है, लेकिन वो सब चीज़ों को देख के उनको यह रे-, ये एहसास हो रहा है या ये रियलाइजेशन हो रही है कि आपके जैसा कोई भी नहीं है। उनके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे चॉइसेस हैं, बहुत सारे, अ, चीज़ों में उनका मन भी लग रहा है, खुश भी है, नई-नई चीज़ें जो है वो देख रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेकिन करंट एनर्जीज क्या है, ये सब जो है आपके सामने फीका है। And then we have the Page of Cups. एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे ये कम्युनिकेट करना चाहते हैं। पेज ऑफ कप्स की एनर्जी इज ऑल अबाउट, अ, एक इंसान जो बहुत रोमांटिक है, जो एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे दिस पर्सन फील्स कि र-, अब एक बहुत जगह पे उन्होंने अपने इमोशंस को, अ, अ, यू नो, बहुत जगह पे या तो उन्होंने ट्राई किया है या बहुत चीज़ें जो है उन्होंने एक्सपीरियंस की है और उसके बाद उनको रियलाइज़ हुआ है कि ये जो एस ऑफ कप्स है वो जो है वो सिर्फ आपके लिए है। So this person wants to communicate with you. एक ऐसी एनर्जी है जहाँ पे वो आपसे आके बात करना चाहते हैं। एंड अगेन इमोशंस आप देखिए, इमोशन से जो है ये इंसान भरे हुए हैं आपके लिए। तो अगर आपको लगता है कि ये इंसान ने आपसे गलत किया है या बहुत, अम, अ, यू नो एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे वो बहुत, अ, प्रैक्टिकल हैं। किंग ऑफ कप्स की जब एनर्जी आती है तो इट इज़ ऑल्सो समवन जो बहुत बात नहीं करते हैं, है ना, चीज़ें अंदर रखते हैं, बट ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ ज़रूर आना चाहते हैं। लाइट ब्लू कलर जो है आपका या आपके पार्टनर का, अ, इम्पॉर्टेंट होगा। जीन्स जो हम डेनिम्स डालते हैं, जीन्स डालते हैं, वो आपको या आपके पार्टनर को बहुत अच्छा लगता होगा। येलो भी जो है वो आप लोगों का फेवरेट, अ, कलर हो सकता है। आप जो है Culinary, cooking, fine arts, music, इस ज्वेलरी मेकिंग, ज्वेलरी डिज़ाइनिंग, इसमें जो है अच्छे कपड़े, ये सब चीज़ों में जो है आपकी रुचि हो सकती है। बट इनकी करंट एनर्जी राइट नाउ यही है कि इन्होंने आपका दिल तोड़ा है, इन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा किया है जहाँ पे आपको लगता है कि बस अब ये relationship में नहीं रहना है। और ये इंसान जो है दे आर वेरी सॉरी, सब चीज़ जो है उन्होंने देखी, घूमी, मज़ा किया, वहाँ पे वो हैं, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे वो उदास बैठे हैं, बोर्ड हैं, वहाँ पे भी उन्होंने सब एंजॉय किया, लेकिन अल्टीमेटली उन्होंने यही रियलाइज़ किया कि at the end of the day उनको जो है आप ही चाहिए हैं। ऑल राइट, थ्री ऑफ वॉन्ड्स, आपको मिस कर रहे हैं, आपके साथ एक बहुत अच्छा पोटेंशियल देखते हैं। उनको ऐसे लगता है कि ठीक है, हमको थोड़ा वेट करना है, हमको आ, आ, आप दोनों को एक यूनियन में आने के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। Ace of pentacles, very nice. Oh, six of cups भी है। डोंट वरी, अगर आपको लगता है कि ये इंसान ने आपको धोखा दिया है या आपके साथ झूठ सच किया है, आपसे दूर चले गए हैं, तो इनके इरादे आपके लिए बहुत स्ट्रांग है। इसको प्लीज़ आप क्लेम करें। आप में और ये रिश्ते में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देखते हैं। जब अपने फ्यूचर के बारे में ये इंसान सोचता है तो आपके बारे में ही वो सोचता है। एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी जब आती है, it is a new beginning in security. आपको सिक्योरिटी देना चाहते हैं। अगर कहीं ना कहीं आपके मन में डाउट है कि ये इंसान जो है आपके साथ सच्चा नहीं है, आपके साथ फ्यूचर नहीं देखता है, आपको सिक्योरिटी नहीं देगा, आपको कमिटमेंट नहीं देगा, तो ऐसा नहीं है। फॉर सम ऑफ योर इकट्ठा घर खरीदना, प्रॉपर्टी खरीदना, बिजनेस स्टार्ट करना, ये इंसान ने आपको वो भी ऑफर दिया होगा कि चलो इकट्ठा काम करते हैं, इकट्ठा बिजनेस करते हैं ताकि वी कैन कम क्लोज, हम लोगों में रिकन्सिलिएशन हो, हम दोनों जो है इकट्ठा टाइम स्पेंड करें। तो वो एनर्जी भी जो है मुझे यहाँ दिख रही है। इंसान के इरादे आपके लिए काफ़ी स्ट्रांग है। This person wants to come towards you. Finally जो है उनको ऐसे लगता है कि अब वो एक समय आ गया है उनके लाइफ में कि वो उनको एक ऐसा एक्शन आपकी तरफ लेना पड़ेगा ताकि आप जो हैं इनसे दूर ना चले जाओ। Again six of cups, very strong soulmate energy. बचपन के फ्रेंड्स, एक ऐसी चीज़ आप दोनों में जो बहुत कॉमन है, जो आपके बचपन से रिलेटेड होगी, उनके बचपन से रिलेटेड होगी। फॉर सम ऑफ यू ऑल आपके बच्चे यू नो इकट्ठा एक स्कूल में पढ़ते होंगे। अगर आप मैरिड हैं तो You know you all belong to the same school. अगर आप मैरिड नहीं है तो बच्चों को रिलेटेड कुछ ना कुछ कनेक्शन आप लोगों में हो सकता है। Again for some of you all, अगर आप रिकंसिलिएशन चाहते हैं तो रिकंसिलिएशन की एनर्जी काफ़ी स्ट्रांग है। ये इंसान आपको जो है सिक्योरिटी का तोहफा देना चाहते हैं। एक ऐसी एक्शन वो फ्यूचर में, उनके इरादे क्या हैं, एक ऐसा एक्शन वो अपने फ्यूचर में आपकी तरफ करना चाहते हैं जहाँ पे आपको लगेगा कि ठीक है, अब मुझे भरोसा है, अब मुझे विश्वास है कि ये इंसान जो है सच में मुझे, अ, उनके लाइफ में चाहते हैं। Alright, it's a nice reading, you should claim it. आप जो है कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताएं कि आप ये रिश्ते से क्या चाहते हैं। Alright, let me find out जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, इरादे तो हमको पता है, ये आपसे और ये रिश्ते से क्या चाहते हैं। ऑलराइट, चैरियट, ये फॉरवर्ड मूवमेंट। अगेन जब चैरियट का कार्ड आता है ना तो एक ऐसी एनर्जी, सोल्जर है जो जंग के लिए तैयार है, लेकिन फॉरवर्ड मूवमेंट है। एक डिसीजन था, एक चॉइस था जो उनको लेना था और उन्होंने वो चॉइस लिया, वो डिसीजन लिया और वो आपकी तरफ आए। नंबर सेवन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। जुलाई का महीना जो कैंसर सीजन है वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये इंसान जो है इन्होंने डिसीजन ले लिया है। अगर आप देखो तो ये जो दोनों, अ, I can't call them horses, they are dressed like sphinx, but ये जो एनिमल्स हैं जो इसकी ये चैरियट को चलाएंगे वो अभी बैठे हैं, लेकिन ये इंसान रेडी है, बस इनको कमांड देने की एनर्जी है। तो ये इंसान जो है डेफिनेटली एक एनर्जी में आए कि भाई मैंने डिसीजन ले लिया है and I am ready to come towards you. Nine of cups, wish fulfilment. आपकी जो भी इच्छाएं हैं, आ, आप you know ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जहाँ पे आप सिर्फ आपके इंसान का वक्त, उनका इमोशंस, उनका इमोशनल टाइम मांगते हैं, है ना। और मे बी आप एक ऐसे इंसान के साथ रिलेटेड हैं जो, अ, वो you know they are all over the place कि यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, काम के लिए दूर जाना है, out of station, long distance. तो, अ, ये इंसान के जैसे बोलते हैं ना पैरों पे चक्कर लगे हैं कि वो एक जगह पे नहीं होते हैं और इसके लिए जो है वो आपको टाइम, एफर्ट, एनर्जी नहीं दे, दे पाते। सेवन ऑफ कप्स की भी उनकी एनर्जी आई थी, जिसका मतलब सौ पचड़ों में ये इंसान फंसे हुए हैं और अच्छा लगता है उनको और वहाँ पे वो सब काम करके आपकी तरफ आएंगे। You are their wish fulfilment. और I think ये इंसान को अब रियलाइज हुआ है कि आपको खुश करने के लिए जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला है आपको टाइम देना, आपको वक्त देना। आप मटीरियलिस्टिक नहीं हो। कहीं पे भी इरादों में ये कि आपको गिफ्ट चाहिए हैं, उनसे पैसे चाहिए, तोहफे चाहिए, ऐसी कुछ एनर्जी नहीं है। तो आप जो है जेन्युइनली ये इंसान से सिर्फ उनका टाइम, उनका समय, अ, उनकी जो, अ, वक्त है वो चाहते हैं कि ये इंसान आपको प्रायोरिटी बनाए और वो जो आपकी विश फुलफिलमेंट है वो इंसान जो है ज़रूर करेंगे। ऑल राइट, रोमांटिक एनर्जी है, थोड़ा सा ये इंसान आपको ना सरप्राइज कर सकते हैं उनकी रोमांटिक बातों से। एंड आई थिंक जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनको मे बी बहुत ज़्यादा ऐसे रोमांटिक होना नेचुरली नहीं आता, तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा बहुत फनी लगेगा या थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा कि ये क्या कर रहे हैं ना, कि आ, डांस करना नहीं आता, लेकिन जब हम किसी को ज़बरदस्ती डांस करवाते हैं तो थोड़ा सा ऑड लगता है। तो आपको थोड़ा सा ऑड लग सकता है कि यार एकदम से क्यों पलटा, you know, बदल गया। अगेन स्लो मूविंग एनर्जी है। And then we have the wheel of fortune. ये इंसान जो है उनको एहसास होगा कि वो बहुत स्लो मूविंग एनर्जी में थे, थोड़ा सा आपको टेकन फॉर ग्रांटेड किया था, और अब जो है उनको they have to accept their mistake, उनकी गलतियों का एहसास करके उनको आगे जाना है। व्हील ऑफ फॉर्चून का जब कार्ड आता है तो it is the card of acknowledgement, it is the card कि भाई ये कुछ तो ऐसा है हम दोनों के कनेक्शन में कि मैं ये कनेक्शन से नहीं निकल पाऊंगा। यस, ऑन एंड ऑफ वाली एनर्जी है। जब हम व्हील के बारे में बात करते हैं, जो एक टायर होता है, चक, चक्का, टायर है ना, तो वो गोल गोल घूमेगा लेकिन वो आगे ही जाएगा। तो ये एंड then अगेन बार बार हमको चैरियट का कार्ड है, तो ये इंसान की ऐसी एनर्जी है कि आप उनके लाइफ का एक पार्ट हो, वो आपको नहीं छोड़ेंगे। लेकिन जो क्वालिटी है रिश्ते की, जो अब तक इतनी अच्छी नहीं थी, वो क्वालिटी को जो है ये इंसान अब आ, मेरे हिसाब से, कार्ड्स के हिसाब से इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। In the next ten days, अगले दस दिन में ये इंसान की, जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, आपके लिए एक्शंस क्या होंगे। अगेन general reading है, सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा। अगर आप मेरे साथ टैरो सीखना चाहते हैं, ऑरेकल कार्ड रीडिंग सीखना चाहते हैं, चार्म कास्टिंग सीखना चाहते हैं, मेरे साथ अगर आप एक personal reading चाहते हैं तो डिटेल्स ऊपर यहाँ पे होंगी, प्लीज़ मुझे आप WhatsApp पे कांटेक्ट करें। ऑल राइट, फूल, इनके नेक्स्ट एक्शंस आपके लिए फूल है। ऑल राइट, फूल है, हर्मिट है एंड सिक्स ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान जो अब तक आप ना, ये इंसान आपको बोलते रहेंगे कि आप बहुत ओवर थिंक करते हो, हर चीज़ों पे बहुत, हर चीज़ों के बारे में बहुत सोचते हो, लेकिन ये इंसान जो है खुद बहुत सोचते हैं। ऑल राइट, कार्ड समझिए। फूल की एनर्जी, न्यू बिगनिंग की एनर्जी, रिकंसिलिएशन की एनर्जी, लॉयल्टी की एनर्जी, एक ऐसी ऊर्जा उसमें कि बस सब पीछे छोड़ना है और आगे जाना है। तो उन्होंने उनको जो आपके लिए जो लीप ऑफ फेथ लेना था, उसके लिए जो सोचना था, जो प्लान बनाना था, जो उनके प्रोज एंड कॉन में ऐसे करूंगा तो ऐसा होगा, वैसे करूंगा तो ऐसा होगा, वो सब जो है ये इंसान ने अब टाइम लेके सोचा है और अब वो आपकी तरफ आएंगे। जो भी अ, बैगेज था, जो भी बर्डन था, जो आपकी तरफ आने में इनको रोक रहा था, उन्होंने जो है वो अपने माइंड में, अ, उसका पूरा जो है, जैसे हम बोलते हैं ना, डिसेक्शन करके, ऑपरेशन करके, प्लान करके, अब वो ऐसी एनर्जी में आए कि yes I have gain the wisdom, मैंने वो विजडम मेरे अंदर आई है और अब मैं आपकी तरफ आऊँगा। This person within 6 days to 6 weeks की मुझे एनर्जी दिख रही है कि ये पर्सन आपकी तरफ आएगा। इफ नॉट एरी सीजन में जो है ये इंसान आपकी तरफ आएगा। For some of you all अगर चीज़ें आप लोगों में बहुत ख़राब हो गई हैं, डिवोर्स, सेपरेशन, पेरेंट्स को मनाना, लॉन्ग डिस्टेंस, पैसा, अगर ऐसा कुछ है तो ये इंसान सितंबर तक आपकी तरफ आएँगे, बिकॉज इनके इरादे जो हैं यही हैं। जब हमने थ्री ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी देखी थी कि ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ, अ, ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहते हैं। ऑल राइट, टैरो से एडवाइस देखते हैं और उनके जो है हिडन मैसेज देखते हैं। For my viewers, what is the advice? देखो चैरियट जो है, चैरियट की एनर्जी जो है बार बार यहाँ पे आ रही है। राइट, आपके लिए एडवाइस क्या है? अ, आपको कहीं ना कहीं ये इंसान पे भरोसा नहीं रहा है। आपको कहीं ना कहीं लगता है कि ये इंसान ने फॉर सम ऑफ यू ऑल झूठ बोला है, चीट किया है, कुछ चीज़ें आपसे छुपाई हैं। आपको लगता है कि ये इंसान ने जो रिलेशनशिप में एनर्जी डालनी थी, वो रिलेशनशिप को जो है उन्होंने इतना महत्व नहीं दिया, साइड, साइड लाइन कर दिया था, है ना। तो आपको अब क्या करना है कि ये जो आपके मन में इनके लिए गुस्सा है या मिसअंडरस्टैंडिंग है या दर्द है और एक जो ईगो आ गई है कि अगर ये इंसान मेरे साथ ऐसे बिहेव करता है तो मैं क्यों करूं, वो जो है मुझे लगता है कि आपको वो सबको छोड़ देना है। You have to focus on your happiness, आपकी खुशी पे फोकस करें। नाइन ऑफ कप्स इज कि बिंदास हो जाओ, जो जिस चीज़ में आपको खुशी मिलती है आपने वो करना है। अ, कुछ भी हो, for some of you all it could be as simple as shopping करना है, घूमने जाना है, पिक्चर देखना है, आज गाना सुन के सिर्फ डांस करना है, बालों का कलर अलग करना है। अम, एक मेरी क्लाइंट थी जिसको नाइन ऑफ कप्स का एडवाइस आया था, मैंने पूछा था कि व्हाट, ऐसा क्या है जिससे तुमको खुशी मिलेगी और तुमको लगता है कि बस ये करूंगी तो मुझे, अ, अ, you know I will start loving myself more. तो उसने कहा कि मैं ना बहुत टाइम से सोच रही थी कि मेरे को मेरे पीछे वाले कान बिनवाने हैं। तो मैंने बोला बढ़िया बिनवाओ, और फिर उसने मुझे उसके कान के बिनवाने का फोटो भी भेजा। तो जो कलर यो है, एनीथिंग, छोटा बड़ा, पेंटिंग क्लास ज्वाइन करना है, फ्रेंड्स के साथ घूमने जाना है, Take a leap of faith, do anything that is going to give you happiness. Travel आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। राइट नाउ आप एक स्टक एनर्जी में हो, वो स्टक एनर्जी से निकलना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दिन भर अगर आप बैठ के, अ, उनके पुराने मैसेजेस पढ़ रहे हो, उनका मैसेज आएगा वो वेट करके देख रहे हो, अ, तो वो जो स्टक एनर्जी है, वो स्टक एनर्जी से आपको बाहर निकलना है। Again believe in the power of आपकी जो वाइब्रेशंस हैं, वो वाइब्रेशंस की बहुत पावर में आप बिलीव करें। फीलिंग स्टक, फीलिंग सैड, मैं बेचारी, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है, वो सोच के अगर आप खुद को डाउन करोगे तो वही वही चीज़ें आपके लाइफ में आएँगी। तो मूव, फिजिकली मूव करो, मेंटली मूव करो, इमोशनली मूव करो, खुद को एक्टिव करो। लाइफ में आपके, आप कहीं अदर देन दिस relationship या रिलेशनशिप को छोड़ के भी मुझे दिख रहा है कि आप जो हैं, आपको एक डिसीजन लेना है जहाँ पे आप स्टक हैं, वो डिसीजन आप लेंगे तो आपको खुशी मिलेगी। और आपने वो डिसीजन कैसे लेना है, अपने मन की सोच के, अपने इमोशंस की, ईगो को छोड़ो, लोगों को छोड़ो, सबको बाजू करो। ये डिसीजन जब आप लोगे तब आपको लगेगा कि हाँ, ये मेरी विश फुलफिल हुई है। फॉरगेट द पीपल, वो क्या होगा, खुद के साथ टाइम स्पेंड करो and start focusing on yourself. Because अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट होती है तो ये इंसान मुझे नहीं लगता कहीं जाएगा। इनको एहसास हुआ है कि इन्होंने आपको प्रायोरिटी नहीं बनाया था और अब जो है ये आपको प्रायोरिटी बनाएँगे। एज पर माय कार्ड्स, अगर ये रीडिंग 100% आपके साथ रेजोनेट होती है तो रिकंसिलिएशन ज़रूर होगा। अगेन general reading है, मैं हर एक इंसान की एनर्जी में टैप इन नहीं करती हूँ, जिनको सबसे ज़्यादा मैसेजेस सुनने हैं उन्हीं के एनर्जी में मैं टैप इन करती हूँ। तो but reading is quite positive. ये इंसान जो है आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं जो ये आपको नहीं दे पा रहे हैं, या यूनिवर्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं जो वो चाहते हैं कि आपको ये टाइम पे सुनना ज़रूरी है। मैंने कहा था शॉर्ट रीडिंग, लेकिन फिर से 20 मिनट्स हो गए। All right, coldness, they feel you pulling away, they wish they can pull you back and convince you they are worth keeping. देखो, है ना, उनका मैसेज, उनको ना आप कोल्ड हो गए हो, आपने इमोशनल, इमोशंस को ब्लॉक किया है, फाइव ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी थी, ईगो में आ गए हो, है ना। आपके पार्टनर को एहसास है कि अब आप कोल्ड हो गए हो, है ना। तो वो क्या कह रहे हैं आपको, they feel you pulling away, they wish they can pull you back, है ना। उनको ये एहसास है कि तुम उनसे दूर जा रहे हो और वो विश कर रहे हैं कि वो कुछ भी करके आपको फिर से उनकी तरफ खींचे।
And convince you that they are worth keeping. तो कहीं ना कहीं आपने उनको बताया होगा या खुद को बताया होगा कि ये इंसान आपके लायक नहीं है, आपके प्यार के लायक नहीं है, और अब ये इंसान को वो समझ में आ रहा है और वो आपको उनकी तरफ खींचना चाहते हैं और यही आपको एहसास दिलाना चाहते हैं कि वो आपके वर्दी हैं, आपके प्यार के, आपके टाइम के वर्दी हैं। Solitude. Time spent in solitude has given them a chance to get to know themselves. Better to set a more solid foundation. अगर आपने इनके, इनसे एनर्जी अपनी वापस ले ली थी, नो कम्युनिकेशन था, तो ये एकांत में, अकेलेपन में इनको रियलाइज हुआ है कि ये रिश्ते में और एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन की ज़रूरत है। जो ये बिल्कुल है ना, यहाँ से वहाँ, जैसे हम बोलते हैं ना कि एक जो फ्लैग होता है या पतंग होती है, बस यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ जा रही है, कुछ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन नहीं है, वो on and off, hot and cold वाली एनर्जी। तो अब ये इंसान को समझ में आ गया है कि, अम, एक सॉलिड फाउंडेशन आपको और ये रिश्ते को देना बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे अब तक आप इनके पीछे पीछे हैं, इनको बोल रहे हैं तुमने ऐसे क्या वैसे क्या, एडवाइस यही है कि थोड़ा सा ना इनको एकांत में रहने दो, ये इंसान को आपको मिस करने दो। जब ये आपको मिस करेंगे तो उनको रियलाइज होगा कि उनके लाइफ से क्या चले गया है। All right, they entered your life to test you, teach you and bring out the very best in you. All right, तो ये, ये इंसान जो है ये आपके लाइफ में इसीलिए आए हैं ताकि आपको कुछ खुद के बारे में सीखना था, खुद के बारे में जो है, they entered your life to test you, teach you and bring out the very best in you. तो आपको अब ये सोचना है कि ये इंसान ने आपको सब्र सिखाया, आपको, अ, what all this person has taught you, है ना, इनका आपके लाइफ में आना एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन था आपके लिए। तो आप यही सोचो कि मैंने ये इंसान से क्या सीखा है और मैं कहाँ से, अ, इससे जो है मैं कैसे बेटर हुई हूँ। All right, okay, then, uh, final card यहाँ पे मैं ले रही हूँ, taking aim. They have stepped into their power and taking action towards you. They will not miss the mark this time, है ना। तो ये इंसान ने जो है अब चैरियट की एनर्जी भी यही कहती है कि बस I am ready to take action, and final message आपके लिए यही आया है कि टेकिंग एम, बस इन्होंने जो है अब अपना तीर कमान निकाला है and this person wants you by hook और बाय क्रुक। ये इंसान आपकी लाइफ में आएँगे।
towards you and this time they are not going to make a mistake. तो आई थिंक गलती का अगर कोई किसी इंसान को अपनी गलती का सच में एहसास होता है तो आई थिंक उनको और एक चांस देना इंपॉर्टेंट है। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, एवरी relationship is different. आप बेटर जज हैं कि आपको ये इंसान को फिर से चांस देना है या नहीं। As always, thank you so much for watching. Please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get, and I will see in your next reading.